हेलो बच्चों, आप में से बहुत सारे लोगों ने जो है gurukul का जो है इंक्वायरी फॉर्म भरा, ठीक है। एंड इसके अलावा जो है मैंने बहुत सारी क्वेरीज जो है देखी बच्चों की, हमारी जो टीम है आप लोगों से जो है कांटेक्ट कर रही है एंड आप लोग को जो है डिटेल्स के बारे में एक्सप्लेनेशन भी दे रही है। बट आई थॉट कि मुझे आपको एक बार और ये चीज एक्सप्लेन कर देनी चाहिए कि how the fee structure works, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने जो है कमेंट के अंदर भी जो है ये क्वेरीज डाली थी एंड ये फॉर्म के अंदर भी हमें आपकी क्वेरी मिली कि फी स्ट्रक्चर कितना रहेगा, ठीक है। तो बहुत ही क्लियरली जो है हमने इसको brochure के अंदर बच्चों इंडिकेट कर रखा है। अगर आप क्वार्टरली फी के अंदर जाएंगे देखेंगे तो आपकी जो क्वार्टरली फी का टोटल सम हो रहा है वो टू लाख रुपीज हो रहा है पर एनम का, ठीक है। अगर हम मंथली रियलाइजेशन की बात करें तो 16.5 के आपका मंथली रियलाइजेशन यहां पर बैठ रहा है, मतलब आपको एक मंथ की साढ़े सोलह हजार जो है फी देनी पड़ रही है। अगर हम इसे दो पार्ट में फी को पे कर देते हैं तो आपका टोटल वन लाख एटी थाउजेंड होता है पूरे साल का। एंड इसका मतलब है आपको 15,000 पर मंथ जो है फी देनी पड़ रही है, जिसके अंदर आप gurukul के अंदर रह रहे हैं। एंड आपको पता है कि यहां पर जो तीन एडुकेटर्स हैं उनकी मेंटरशिप gurukul के अंदर आपको मिलेगी। अदर देन दिस गाइस, अगर आप वन टाइम फी पेमेंट करते हैं तो आपकी जो है पूरी टोटल मंथली रियलाइजेशन जो है 14,000 आ जाती है एंड टोटल जो साल की फी है वो वन लाख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास आ जाती है, ठीक है गाइस। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं, एआरएफ का मतलब होता है एडवांस रजिस्ट्रेशन फी। आप फाइव थाउजेंड रुपीज देके जो है अर्ली रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। So whenever you are planning to come to Kota, आप जो है hostel के अंदर अपनी सीट बुक्ड पाएंगे और आप जो है hostel के अंदर रह सकते हैं एंड सारी फैसिलिटीज को अवेल कर सकते हैं। ऑल्सो एडिशनल टू दिस एक सिक्योरिटी अमाउंट जो है ट्वेंटी थाउजेंड रहता है जो इसके अंदर एडजस्टेबल होता है guys. So it is not like this कि ये ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट जो है हम आपसे एडिशनली अलग से ले लेंगे। एंड अगर आप ये फी पे कर रहे होंगे तो इसके अंदर एडजस्टेबल होता है, ध्यान रखिएगा बच्चों, ठीक है। मैं इसके अलावा आपको एक और चीज बता देता हूं, जो gurukul Hostel है उसके अंदर जो फैसिलिटीज हैं वो इस प्रकार से है बच्चों, ठीक है। Academic support, motivational sessions by IITians, academic support के लिए आपके वहां पर जो है Hostel के अंदर डेडिकेटेडली एक एकेडमिक पर्सन रहेगा जो आपको हेल्प करेगा कि अगर आप होमवर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, किस तरह से अपनी चीजों को सिस्टमेटिकली अरेंज कर सकते हैं, तो ये पर्सन आपको अवेलेबल मिलेगा। Motivational Sessions जो है हमारे जो है यहाँ पर रहेंगे बच्चों। Single and double, double occupancy AC rooms भी अवेलेबल हैं। वैन फैसिलिटी आप स्टार मार्क करके देख सकते हैं। If you want then you can get the van facility also. Biometric and CCTV monitoring रहेगा, उसके बारे में आपको हमारी डिटेल वीडियो में ऑलरेडी बता चुके हैं बच्चों, ठीक है। Hostel लाइब्रेरी है वहां पर, स्पोर्ट्स फैसिलिटी, हम भी तुम्हारे साथ आके वहां पर कभी कभार खेला करेंगे, फन किया करेंगे, but that's only most of the time जो है वो संडे को ही हुआ करेगा, ठीक है। न्यूज़पेपर फैसिलिटी भी बच्चों अवेलेबल है, लॉन्ड्री फैसिलिटी, मेडिकल फैसिलिटी, तो इन सब चीजों के साथ वेल इक्विप्ड, वेल फर्निश्ड जो है आपको gurukul Hostel के अंदर जो है अकोमोडेशन आप चाहें तो बुक कर सकते हैं। मैंने, अ, जो है मेनली जो fee structure है इसका मंथली रियलाइजेशन आपको बताने के लिए वीडियो बनाया था। अगर आप Kota आएंगे और एजुकेशन हब जो ये सिटी है इसमें मेन coaching institutes के आसपास अगर आप रहेंगे और एक वेल फर्निश्ड रूम को ढूंढेंगे तो ये रेंज जो होती है 12 से लेके 15,000 बेयर मिनिमम रेंज होती है। इसी के आसपास आपको बहुत बढ़िया वेल फर्निश्ड रूम्स मिलते हैं, ठीक है। तो उसी रेंज के अंदर फोर्टीन फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर ही आपको ये अकोमोडेशन मिल रहा है and you are getting the additional support of the educators here, ठीक है। तो यार आई थिंक आपको ये सारी चीजें क्लियर होंगी। If you still have you have any doubts you can comment below the video and जो हमारे जो हमने डिटेल्ड वीडियोस बना रखे हैं gurukul के उन्हें जरूर देखें। एंड अगर कोई भी क्वेरी कंसर्न फिर भी पेंडिंग रह जाती है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें, we will be there to help you guys. Thank you बच्चों।